युक्रेन युद में इरानी ड्रोन्स ने जो तबाही मचाई है उसे पूरी दुनिया ने देखा है रूस के राश्पती व्लादिमिर पुतिन ने इरान से हजारों घातक ड्रोन्स लेकर उसका सीधा इस्तेमाल युक्रेनी सेना के खिलाफ किया है इन ड्रोन्स ने युक्रेन के भीतर कई बड़े बड़े ऑपरेशन्स को अंजाम दिया है लेकिन वहीं दूसरी तरफ पश्चमी देशों के प्रतिवंधों के बावजूद युक्रेन युद में इरान ने वोकर दिखाया है जिसका अंदाजा अमेरिका को भी नहीं था इरान ने एक के बाद एक बलेस्टिक से लेकर हाइपरसॉनिक मिसाइल तक और कामिकेस से लेकर बेहद ही घातक किस्म के ड्रोन्स बना डाले हैं जो मिडलीस्ट में अमेरिकी सैन्ने अड्डों के लिए एक बड़ा खत्रा बने हुए हैं और अब इसी कड़ी में इरान ने एक बार फिर से एक खतरनाग ड्रोन बना डाला है जो अमेरिका और इसराइल के लिए नई मुसीबत बन सकता है दरसल इरान की इसलामिक रेविलूशनरी गार्ड कॉप्स ने एक ऐसा ड्रोन बनाया है जो टार्गेट्स के भीतर घुस कर फट सकता है और ये ड्रोन रूस के जाला लैंसेट मॉडल जैसा है जिसे पहली बार 2020 में बनाया गया था इस ड्रोन को लेकर IRGC से जुड़ी इरान की सरकारी न्यूज अजेंसी तस्निम ने एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें इस ड्रोन की नुमाईच की गई है तस्निम का दावा है कि इस नए ड्रोन को लांसेट की शमताओं के साथ लैस करके बनाया गया है जो 30 से 60 मिनट तक हवा में उडान भर सकता है ये एक पेलोड को 3 से 6 किलोमीटर तक ले जा सकता है इसके अलावा ये 40 किलोमीटर तक की रेंज हासिल कर सकता है बड़ी बात यह है कि पूरी दुनिया में घातक ड्रोन्स बनाने के मामले में इरान का अपना इतिहास रहा है उसके पास ड्रोन बनाने की काफी ताकतवर तकनीक है या यूँ कहें कि पश्चमी देशों के हत्यारों की रिवर्स इंजिनिरिंग करने में इरान माहिर है इरान ने शहीद वेरियंज डोन बना कर रूस को भेजे थे जिनने युक्रेन के भीतर, नागरिक ठिकानों और रियाशी इमारतों के खिलाफ इस्तेमाल किया गया था जिसकी वज़ा से इरान पर वैश्विक रूप से कई प्रतिबंध लगाए गए थे लेकिन इरान के ड्रोन्स की वज़ा से मिडलीस्ट में उसके प्रॉक्सी संगठन जो इराक, यमन और लेबनान में एक्टिव हैं वो लगातार इन ड्रोन्स के दम पर अमेरिका और इस्राइल पर हमले कर रहे हैं इन में से अधिकतर हमले रणनीतिक जलमारगों पर हुए हैं जिससे अमेरिका और उसके सहयोगी देशों के युदकोतों और मालवाहग जहाजों को भारी नुकसान हुआ है और अब इरान की इसी मिसाइल और ड्रोन बनाने की ताकत को कुचलने के लिए यूरोपियन यूनियन ब्रेटेन और अमेरिका उसके उपर नए प्रतिबंध लगाने जा रहे हैं और यही वज़य है कि इन नए प्रतिबंधों के लगने से पहले ही इरान ने एक और घातक ड्रोन्स दुनिया के सामने रख दिया है। हाला कि अभी तक इस ड्रोन को कोई विशेश नाम नहीं दिया गया है। लेकिन इरानी विदेश मंत्राले के प्रवक्ता नासिर कन्नानी ने इन प्रतिबंधों की आलोचना जरूर की है। उन्होंने कहा कि इन प्रतिबंधों का उसकी इरान ड्रोन इंडस्ट्री पर कोई अस नहीं पड़ेगा।